हेलो ट्रेडर्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं डिक्सॉन टेक्नोलॉजी को, जो कि अभी पैंतीस सौ सत्ताईस रुपये पर ट्रेड करते हुए आपको देखने को मिल रहा होगा। स्टॉक में आपको काफ़ी शानदार तेज़ी पिछले कुछ दिनों में देखने को मिली है, लेकिन आपको कुछ फंडामेंटल्स पर ध्यान देना है। फंडामेंटल्स के अकॉर्डिंग अगर टिकर टेप की बात माने तो स्टॉक का जो प्राइस है वो अभी भी करंट प्राइस ज़्यादा है इंट्रिंसिक वैल्यू से। रिटर्न वर्सेस एफडी रेट्स काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल रहे हैं। स्टॉक में डिविडेंड उतना अच्छा आपको देखने को नहीं मिलता है। एंट्री पॉइंट की बात करें तो स्टॉक ओवरबॉट जोन में नहीं है, ऊपर से काफ़ी करेक्ट हो चुका है। और सबसे अच्छी चीज़ कि स्टॉक किसी भी A S M G S M list में नहीं है। जैसे कि आपको पता होगा कि ये कंपनी मिड कैप कंपनी है और रिस्क की बात करें तो कंपनी में मॉडरेट रिस्क है। अब जिनको नहीं पता डिक्सॉन टेक्नोलॉजी क्या काम करती है, तो दोस्तों डिक्सॉन टेक्नोलॉजी जितने भी आपके मोबाइल हैं, एलईडी हैं, चिप से रिलेटेड जितने भी इक्विपमेंट होते हैं उनका मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो चिप शॉर्टेजेस की वजह से इस स्टॉक में ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पिटाई हुई थी, लेकिन आप खुद सोचो कि जब चिप शॉर्टेजेस पूरे होंगे, रिकवर होंगे, तो ये स्टॉक कितनी तेजी से भागेगा। अब चार्ट्स पर हम लोग आ जाते हैं और चार्ट्स पर क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें बन रही हैं वो आपको बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है। ये चार्ट मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुका हूँ और आपको इंपॉर्टेंट लेवल बता चुका हूँ जहाँ पर आपको बाइंग करनी थी। बाइंग करने के लिए मैंने आपको इंपॉर्टेंट लेवल बताया था थर्टी थ्री फिफ्टी फाइव का, तैंतीस सौ पचपन रुपये का। और ये मैंने आज से नहीं, बहुत पहले आपको कहा था कि इस लेवल पर स्टॉक आएगा तो आपको सिर्फ बाई करने के बारे में प्लान करना है। और यहाँ पर बाई करने के बाद आपको जो स्टॉप लॉस डालना है वो कहाँ का डालना है, थर्टी वन फिफ्टी, इकतीस सौ पचास रुपये का। अब आप देखो कितना क्लियरली हमारे लेवल्स को मार्केट ने रिस्पेक्ट किया है। यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस लगा था और यहाँ पर आप देखो स्टॉक नीचे आया लेकिन स्टॉप लॉस को हिट नहीं कर पाया। वापस से आपको यहाँ पर एक पुल बैक रैली देखने को मिली। स्टॉक में अगर हम लोग लो की बात करें तो यहाँ पर जो आपको लो देखने को मिल रहा है, एग्जैक्टली लो की बात करता हूँ मैं, तो जो लो मिला वो थर्टी टू फिफ्टी फाइव का देखने को मिला। ऑलमोस्ट सौ पॉइंट ऊपर से स्टॉक घूम के चला गया। अब आपने यहाँ पर पोजीशन बना रखी होगी तो अभी के समय में तो आप प्रॉफिट में ही होगे, क्योंकि थर्टी थ्री फिफ्टी फाइव पे मैंने एंट्री बोला था और स्टॉक अभी थर्टी फाइव ट्वेंटी सेवन पर चल रहा है। अब जिन लोगों ने एंट्री नहीं बनाई है उनके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, अब आप बहुत ध्यान से समझ के चलो। स्टॉक में यहाँ पर एक पैटर्न फॉर्म होते हुए आपको देखने को मिल रहा है। अब ये पैटर्न को हम लोग कहते हैं डबल बॉटम पैटर्न। अब जिस दिन भी ये वाला लेवल ब्रेक होगा उस दिन आप इस स्टॉक के अंदर तबाही देखने वाले हो। ये वाला लेवल क्या है, बहुत ध्यान से नोट कर लो, चार हज़ार रुपये का एक राउंड फिगर है, साइकोलॉजिकल लेवल है। चार हज़ार रुपये के ऊपर जैसे ही स्टॉक जाता है आपको इस स्टॉक में बाई करने के बारे में प्लान करना है। और ये बाई उनको प्लान करना है जो लोग इंट्राडे पर्पस से या स्विंग पर्पस से स्टॉक में एंट्री बनाना चाहते हैं। अब ये एंट्री क्यों सक्सेसफुल होगी इसको भी समझ के चलो। सबसे पहले यहाँ पर जो आपको ब्रेकआउट देखने को मिले, मिलेगा उसके पीछे का लॉजिक है डबल बॉटम पैटर्न का ब्रेकआउट, और ये अच्छी खासी रैली दिखा सकता है। और ये रैली कितने दूर की होगी ये भी आप जान के चलो। ये रैली में आपको ऑलमोस्ट सात पॉइंट्स देखने को मिल जाएंगे। मतलब आपका टारगेट चार हज़ार रुपये के बाद सैंतालीस सौ बारह रुपये तक का टारगेट आप इस स्टॉक के अंदर एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। तो इसलिए ये चार हज़ार रुपये के लेवल को आप बहुत क्लोजली वॉच करके चलिएगा। जैसे ही ये लेवल ब्रेक होता है, इस लेवल के ऊपर बहुत शानदार तेज़ी आपको देखने को मिलने वाली है। इसीलिए जिन लोगों को थोड़ा सा रिस्क लेना था, मैंने कहा था कि नीचे के लेवल्स पर आप क्या करो, बाई करके चलो। बाइंग करने वालों को देखो यहाँ पर कितना प्रॉफिट होगा, सात सौ पॉइंट्स ऊपर मिलेंगे और अभी तैंतीस सौ पचपन से लेकर के चार हज़ार, ऑलमोस्ट सात सौ। तो आप लोग अगर देखो तो यहाँ पर जो लेवल मैंने बताया था, यहाँ पर कितने कितने पॉइंट्स का फ़ायदा होने वाला है, ऑलमोस्ट चौदह सौ पॉइंट्स का फ़ायदा आपको होगा जब ये ब्रेकआउट होगा। वहीं अगर हम लोग स्टॉप लॉस की बात करें तो यहाँ पर हमने स्टॉप लॉस रखा था केवल और केवल दो सौ पॉइंट्स का। दो सौ पॉइंट्स भी नहीं है, क्लियरली दो सौ पॉइंट से भी कम है, लेकिन आप देखो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो किस तरह से हमने मैनेज किया। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, क्या आपको यहाँ पर बाई करना चाहिए? आप चाहो तो यहाँ पर पोजीशन बना सकते हो, ये जो लेवल है इस लेवल पर भी बाई करके चल सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में नहीं रहेगा। लेकिन फिर भी आप अगर देखोगे तो यहाँ पर आपके लिए सात सौ पॉइंट में से सिर्फ दो सौ पॉइंट कम हुए हैं, आपके पास अभी भी पाँच सौ पॉइंट बाकी है। तो इस तरह से आप अगर देखोगे तो अब रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो में पाँच सौ पॉइंट आपको ऊपर की तरफ मिल सकते हैं और नीचे की तरफ आप दे सकते हो कितने पॉइंट्स, चार सौ पॉइंट। तो अभी भी risk to reward one is to one से थोड़ा ऊपर ही है, तो इसलिए आप चाहो तो अभी भी एंट्री बना सकते हो इस स्टॉक के अंदर। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको ये स्टॉक क्यों बाय करना चाहिए। इस स्टॉक में काफ़ी शानदार तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में। इसके पीछे का रीज़न ये है कि मार्केट के हालात जैसे सुधरते हैं, आपको पता है कि चिप शॉर्टेजेस की कमी पूरी हो चुकी है और मोस्टली मोबाइल के जो ब्रांड्स हैं वो चाइना से शिफ्ट होकर के इंडिया में आ रहे हैं। तो इस वजह से जितने भी लैपटॉप कंपनी है, एलईडी टीवी कंपनी है, इन सब का मार्केट इंडिया में लगातार बढ़ते हुए देखा जा रहा है, जिसकी वजह से आपके पास डिक्सन टेक्नोलॉजी का स्टॉक होना कंपलसरी बनता ही बनता है। अब यहाँ पर आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि कौन कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है। ऊपर जाता है अगर स्टॉक तो आपको चार हज़ार के ऊपर बाई करना है। किसको बाई करना है? स्विंग ट्रेडिंग के पर्पज से। टारगेट आपका क्या होना चाहिए? Four thousand seven hundred twelve rupees का टारगेट होना चाहिए स्विंग के पर्पज से। स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए? थर्टी वन फिफ्टी, इकतीस सौ पचास रुपये का ही आपका स्टॉप लॉस होगा। इसके अलावा कहीं और स्टॉप लॉस मत डालिएगा। तैंतीस सौ पचपन रुपये का लेवल अगर वापस से नीचे की तरफ आता है, यहाँ पर आप बाई करके चल सकते हो। स्टॉप लॉस क्या रहेगा? इकतीस सौ पचास रुपये का ही आपका फिर से स्टॉप लॉस रहेगा। अब यहाँ पर एक चीज़ और समझ के चलो कि स्टॉक में शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म पर्पज से मुझे ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा पसंद है और ये मेरी होल्डिंग में भी है। मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक लंबे समय के अंदर बारह हज़ार रुपये से लेकर के तेरह हज़ार रुपये तक की भी वैल्यू आपको दिखा सकता है। अब बारह हज़ार रुपये का वैल्यू अभी तो आपको बहुत बड़ा लग रहा होगा, लेकिन इस स्टॉक के अंदर पूरा पोटेंशियल है कि ये स्टॉक आपको आने वाले समय में इस वैल्यू को टच करते हुए देखने को मिल सकता है। आपकी क्या राय है डिक्सन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड? आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।